वन स्टूडेंट्स, जो ये लेक्चर आपको मिल रहा है इसमें हम प्रीवियस लेक्चर में जो हमने क्वेश्चन स्किप किए थे, लास्ट में जो हमने क्वेश्चन छोड़ दिए थे, उनको ही कंटिन्यू करेंगे। एक क्वेश्चन आपको करवा दिया था प्रीवियस लेक्चर में। सेकंड क्वेश्चन क्या है? सेकंड क्वेश्चन में आपको सेट दिया है जेड प्लस का। जेड प्लस मतलब पॉजिटिव इंटीजर्स, और ए स्टार बी बोला है ए बी के बराबर। ए स्टार बी किसके बराबर बोला है? ए बी के। और आपको चेक करना है बाइनरी ऑपरेशन है या बाइनरी ऑपरेशन नहीं है। तो चेक करना है, कैसे चेक करेंगे देखो। सबसे पहले ये आपका जेड प्लस आ गया। जेड प्लस पॉजिटिव इंटीजर्स का मीनिंग क्या होता है? अब स्टार हटाओगे, दोनों को मल्टीप्लाई करना है, तो आपको चेक करना है, आप दो इंटीजर्स उठा लो कोई भी और उन दोनों का मल्टीप्लाई लो, वापस से इधर ही जाना चाहिए। तो ऐसा तो होता ही है, अगर आप कोई भी दो पॉजिटिव इंटीजर हो, जैसे आपने थ्री फोर उठाया, इन दोनों को मल्टीप्लाई आएगा ट्वेल्व, ये भी तो पॉजिटिव इंटीजर ही है। तो मैं बोलूँगा as A star B is equal to A B, ये भी किस में जाएगा? जेड प्लस में जाएगा। क्यों? क्योंकि product of two positive integers is again a positive integer. Product of two positive integers is again a positive integer. ठीक है, आई होप आप समझ गए होंगे। और अगर इस क्वेश्चन में दो इंटीजर्स का प्रोडक्ट इंटीजर ही बन रहा है, तो इसका मतलब इस क्वेश्चन में जो ये स्टार है आपके पास, ये स्टार क्या है? ये स्टार आपका बाइनरी ऑपरेशन है। ये स्टार क्या है? ये स्टार हमारा बाइनरी ऑपरेशन है। तो आई होप आप समझ गए होंगे। लास्ट में लिख देना therefore star is binary operation. Next question चलते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें दिया है ऑन रियल नंबर और ए स्टार बी दिया हुआ है आपको ए बी स्क्वायर। तो ये तो क्लियरली हमें दिख रहा है कि अगर आप रियल नंबर का सेट ले रहे हो और ए और बी दो रियल नंबर है, अगर ए और बी दो रियल नंबर है, A and B are two real numbers, A और बी दो रियल नंबर्स हैं, तो हमें ये तो मालूम है कि जो बी स्क्वायर है वो भी क्या होगा? रियल नंबर, क्योंकि रियल नंबर का स्क्वायर हमेशा रियल ही होता है। और अगर बी स्क्वायर रियल नंबर है तो दिस इम्प्लाइज अगर मैं रियल ए नम, ए रियल नंबर है और बी स्क्वायर भी रियल नंबर है, दोनों का प्रोडक्ट करूँगा वो भी क्या होगा? रियल नंबर। और इधर इसे लिखेंगे product of two real number is real number. तो हम क्लियरली बोल सकते हैं कि फॉर अगर आप कोई भी दो रियल नंबर ले रहे हो तो जो ए बी स्क्वायर है वो भी हमारा क्या बन रहा है, रियल नंबर ही बन रहा है। तो इसका मतलब है कि जो ए स्टार बी है वो किसमें आ रहा है, आर में आ रहा है। तो यस, इसके अंदर भी ये बाइनरी ऑपरेशन है, क्योंकि product of two real number square करने के बाद वो अगेन से क्या बनेंगे, रियल नंबर बनेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी बुक में, on Z plus positive integers दिया हुआ है और ए स्टार बी दिया है mod of A minus B. अब देखो एक प्रॉब्लम आती थी, अगर मॉड नहीं लगाते, अगर बाई चांस मॉड नहीं लगाते तो पॉजिटिव इंटीजर्स ये होते हैं। अगर मॉड नहीं लगाते तो मैं अगर ए को थ्री लेता और बी को फोर लेता और मैं ए माइनस बी करता, सिंपली मैं क्या करता, ए माइनस बी करता, तो वो आता three minus four minus one, और जो माइनस वन था वो पॉजिटिव इंटीजर नहीं है। तो अगर मॉड नहीं लगा होता तो मैं बोलता ही बाइनरी ऑपरेशन नहीं है, मगर मॉड लगा हुआ है तो मॉड की वजह से जितने भी माइनस होंगे वो वापस से क्या बन जाएँगे, प्लस बन जाएँगे और वो जेड में बिलोंग कर देंगे। ठीक है, तो हम बोलेंगे यस, इस केस में भी, इस केस में भी जो आपका जेड प्लस है, सॉरी जो आपका स्टार है, इस केस में जो आपका स्टार है, यस वो बाइनरी ऑपरेशन है, इस केस में वो बाइनरी ऑपरेशन है मॉड की वजह से। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन आपका है on Z plus A star B is equal to A. तो आप देख लो, आप दो पॉजिटिव इंटीजर्स ले लो, आंसर इनका पॉजिटिव इंटीजर ही बनना चाहिए। तो आपको क्लियरली दिख रहा है जो ए स्टार बी है वो ए बन रहा है और ए तो पॉजिटिव इंटीजर है। तो इसका मतलब कि जो ये स्टार है ये भी बाइनरी ऑपरेशन है, इस केस में भी ये बाइनरी ऑपरेशन है। आई होप आपको ये भी चेक करना आ गया होगा कि कौन बाइनरी ऑपरेशन है और कौन बाइनरी ऑपरेशन नहीं है। ठीक है, अब कुछ और क्वेश्चंस करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इसमें इन क्वेश्चनों में क्या पूछा है, चेक करो कि वेदर जो स्टार है वो कम्यूटेटिव है या एसोसिएटिव है। तो अब आपको बाइनरी ऑपरेशन दिए हुए हैं ऑलरेडी, आपको चेक करना है कि कम्यूटेटिव है या एसोसिएटिव है। तो पहला क्वेश्चन आपके पास है ऑन जेड इंटीजर्स दिए, ए स्टार बी कितना दिया है, ए माइनस बी, और आपको चेक करना है क्या ये कम्यूटेटिव और एसोसिएटिव है या नहीं है। ठीक है, तो ये चेक करना काफ़ी इजी है। कम्यूटेटिव कब होगा, पहले मैं आपको वो एक बार याद करवा देता हूँ। कम्यूटेटिव कब होगा, जब ए स्टार बी और बी स्टार ए क्या होगा, सेम होगा। अगर ए स्टार बी और बी स्टार ए सेम आता है तो इसका मतलब वो कम्यूटेटिव है, और अगर वो सेम नहीं आता है तो इसका मतलब वो कम्यूटेटिव नहीं है। ठीक है, आई होप आप चीज़ों को समझ रहे होंगे। अगर आप ध्यान से देखो स्टूडेंट्स, तो सोल्यूशन में पहले मैं लूँगा A star B. A star B का मीनिंग है ए माइनस बी, और जो ए माइनस बी है वो माइनस टाइम है बी माइनस ए के, ठीक है। अगर आपको ऐसे नहीं करना तो चलो पहले मैं आपको इसी तरीके से समझाता हूँ, सिंपल तरीके से। A star B is equal to A minus B, और जो बी स्टार ए है इस क्वेश्चन में वो कितना है, बी माइनस ए। तो हमें पता है क्लियरली जो ए माइनस बी है और जो बी माइनस ए है वो सेम नहीं है। इसका मतलब इस क्वेश्चन में जो ए स्टार बी है और जो बी स्टार ए है वो भी सेम नहीं है, क्योंकि स्टार बोलता है माइनस लगा दो, तो इसका मतलब therefore star is not commutative. इस क्वेश्चन में ये कम्यूटेटिव नहीं है। ऐसे प्रूफ करते हैं कि कम्यूटेटिव है या कम्यूटेटिव नहीं है, ठीक है। तो I hope आपने नोट कर लिया होगा, नोट कर लो, मैं इसको रब कर रहा हूँ। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी प्रूफ करेंगे, अब करेंगे एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी के लिए स्टूडेंट्स लेते हैं A star B star C. तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी के लिए जब मैं बी और सी का स्टार हटाऊंगा तो ये आ जाएगा बी माइनस सी, और अब मैं स्टार हटाऊंगा तो ये आ जाएगा A minus B minus C. क्यों? ये बोलता है जब स्टार हटाना है तो बीच में माइनस लगाना है। पहले मैंने ये स्टार हटाया तो बी और सी के बीच में माइनस लगाया, फिर मेरे पास एक टर्म ए थी और एक टर्म बी माइनस सी थी, इनके बीच का स्टार हटाया तो बीच में माइनस लगाया, तो ये बना A minus B plus C. अब उसके बाद A star B star C, अगर आप ध्यान से देखो पहले मैं ये वाला स्टार हटाऊंगा तो बीच में क्या लगेगा, माइनस लगेगा। फिर अब एक टर्म ये है और एक टर्म ये है, ठीक है, मैं दोनों के बीच का स्टार हटाऊंगा तो जैसे मैं स्टार हटाऊंगा तो बीच में क्या लगेगा, माइनस, और मैं ब्रैकेटों को सॉल्व करूंगा तो ये आएगा A minus B minus C. तो चेक करो ये तो सेम नहीं आ रहा है, तो मैं क्लियरली बोल सकता हूँ कि इस क्वेश्चन में जो A star B star C है और वो A star B star C के बराबर नहीं आ रहा है, तो आपको लास्ट में लिखना पड़ेगा therefore star is not associative in this case. इस क्वेश्चन में स्टार एसोसिएटिव नहीं है, ठीक है। I hope आप चीज़ों को समझ रहे होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मेरे को नीचे जो क्वेश्चन आंसर की क्यूरीज है उसमें आप पूछ सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रैशनल नंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रैशनल नंबर है और आपको ए स्टार बी दी है ए बी प्लस वन।
ए स्टार बी दिया है A B plus one. Commutative देखो, कम्यूटेटिव के लिए हम क्या करेंगे, ए स्टार बी लिया तो ये कितना आता है ए बी प्लस वन। मैं इसको उल्टा भी लिख सकता हूँ बी ए प्लस वन। क्यों? क्योंकि जो ए और बी है वो रैशनल नंबर है और दो रैशनल नंबर को जैसे मर्जी प्रोडक्ट करो आंसर सेम आता है। और जब मैंने बी ए लिखा, जब मैंने इसको चेंज कर दिया तो ये किसकी वैल्यू है, बी स्टार ए की। तो देयरफॉर इधर स्टार कम्यूटेटिव है, इस क्वेश्चन में स्टार क्या है, कम्यूटेटिव है। ठीक है, अभी इस क्वेश्चन में अगर एसोसिएटिव चेक करना हो, इधर आप ऊपर लिख देना फॉर कम्यूटेटिव और दूसरे पार्ट में फॉर एसोसिएटिव। एसोसिएटिव चेक करना हो स्टूडेंट्स तो क्या करेंगे, हम निकालेंगे A star B star C. B star C का मतलब है बी सी प्लस वन। अब अगर आप ध्यान से देखो ये एक टर्म है और ये दूसरी टर्म है, तो वो क्या बोलता है, दोनों करो मल्टीप्लाई। स्टार क्या बोलता है, पहले दोनों करो मल्टीप्लाई, तो मैंने दोनों किया मल्टीप्लाई। और फिर स्टार क्या बोलता है, लास्ट में लगाओ वन, तो मैंने लास्ट में लगा दिया प्लस वन। स्टार का मतलब आराम से समझ के सॉल्व किया, तो ये कितना हो गया आपका A B C plus A plus one. अब ध्यान से समझो, अब आपको निकालना है A star B star C. अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो स्टार है, ये स्टार क्या बोलता है, स्टार निकालो, ए बी करो मल्टीप्लाई, ऐड करो वन। अब एक टर्म ये है और एक टर्म ये है, ये एक टर्म है और एक टर्म ये है। स्टार हटाओ और जब स्टार हटाओगे इन दोनों करो मल्टीप्लाई, तो ये मैंने इन दोनों किया मल्टीप्लाई, लास्ट में ऐड किया प्लस वन। और सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा A B C plus C plus one. आप चेक कर सकते हो दोनों सेम नहीं आ रहे हैं, तो ये एसोसिएटिव भी नहीं है। तो ये जो सेकंड क्वेश्चन है ना ही ये कम्यूटेटिव है ना ही ये एसोसिएटिव है। ठीक है, I hope आपको ये चीज़ें समझ आ रही होंगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है Q A star B is equal to A B by two. Rational number दिया है और बोला है A star B is equal to A B by two. अगर आप ध्यान से देखो तो पहले मैं इसको ए स्टार बी करूँगा, वो कितना आया A B by two. A B by two को मैं लिख सकता हूँ बी ए बाई टू, क्योंकि कम्यूटेटिव में मैं चेंज कर, मल्टीप्लाई में मैं चेंज कर सकता हूँ। फिर बी ए अगर आपने कर दिया तो ये बी स्टार ए है, तो आप सीधे लिख सकते हो ये कम्यूटेटिव है, देयरफॉर स्टार इज कम्यूटेटिव। दूसरा एसोसिएटिव के लिए चेक करना है, एसोसिएटिव के लिए A star B star C check किया तो ये कितना आएगा, A star मैंने इनका स्टार हटाया तो बोलता है दोनों का मल्टीप्लाई करो और डिवाइड करो टू से। फिर फर्दर अगर आप देखोगे ये एक टर्म है और ये एक टर्म है, स्टार हटाओगे तो दोनों का मल्टीप्लाई करो और डिवाइड करो टू से, तो ये कितना आ जाएगा A B C upon four. ये आपके एसोसिएटिव का पहला पार्ट आया। एसोसिएटिव में जब A star B star C करोगे तो उसका मतलब क्या है, ये स्टार हटाओगे तो कितना आ जाएगा ए बी बाई टू, बीच में लगा लो स्टार सी। अब स्टार हटाओगे तो ए बी बाई टू को मल्टीप्लाई करोगे इसके साथ सी के साथ और अपॉन कर दोगे टू। ये डेफिनेशन बोल रही है कि जब भी स्टार हटाओ मल्टीप्लाई करो टू से डिवाइड कर लो, और स्टूडेंट्स ये आ जाएगा आपके पास A B C by four. आप चेक कर रहे हो A B C A B C by four same आ रहा है, तो ये ऑपरेशन कम्यूटेटिव भी है और ये ऑपरेशन एसोसिएटिव भी है। ठीक है, आई होप आपको ये चीज़ें सब समझ आ रही होंगी। कोई भी डाउट है आप मेरे को पूछ सकते हो। ठीक है, इन सीरीज़ का पूरा का पूरा कोर्स स्टूडेंट्स हमारी ऐप में भी अवेलेबल है। ऐप हमारी लॉन्च हो चुकी है Vedanam Classes के नाम से, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, तो उसमें ये कोर्स पूरा अपलोड है। जो भी लेक्चर्स तीन या चार अगर लास्ट वाले कहीं रहते भी होंगे वो भी साथ में आपको सारे अपलोड करके मिल जाएंगे। ठीक है, तो उसमें सिस्टमेटिक वे में सारी एग्जाम्पल्स करवाई हुई हैं, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी डिस्कस किए हुए हैं। तो I hope कि आप उसके पे ऊपर भी लॉगिन करके चेक करोगे। बाकी जो यूट्यूब के लेक्चर्स हैं ये भी आपको कोशिश करूँगा प्रोवाइड करने की, क्योंकि आपको भी पता है इस बार जो मैथ्स हैं वो बहुत सारे हैं, तो रिकॉर्डेड पहले से प्री रिकॉर्डेड सेशंस ही रख पाऊँगा ताकि आपके लिए भी ईज़ हो, ठीक है, और मेरे लिए भी ईजी वे में मैं आपको समझा पाऊँ। तो I hope कि आप ये जितना टॉपिक है अच्छे से पढ़ोगे, ठीक है। और कोई भी डाउट है आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, और ऐप में भी क्वेश्चन आंसर का एक सेशन दिया हुआ है, उसमें आप क्यूरी डाल सकते हो। मेरा व्हाट्सएप नंबर आप लोगों के पास है, आप उधर भी पूछ सकते हो। हाँ, एक गारंटी ची-, चीज़ मैं आपको ये बताता हूँ, अगर आपने कोर्स बाय की है हमसे तो वो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपका सिलेबस कंप्लीट करना, वो मैंने सारा का सारा करवा दूंगा। आपको टेक्स्ट बुक लेने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, आप बस बार बार रिवाइज़ करो, सारा पेपर हंड्रेड टेन परसेंट गारंटी है, जो मैं पढ़ाऊँगा उसी में से आएगा। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। और ये जब लेक्चर आपको यूट्यूब पे मिल रहा है तो I hope तब तक हमने कोर्स लॉन्च कर दिया होगा। ठीक है, तो जब आपको ये लेक्चर यूट्यूब पे मिलेगा तो तब तक कोर्स लॉन्च हो गया, आपको बस ऐप में लॉगिन करना है और कोर्स को अवेल करना है, ऑफर्स अवेल करने हैं। ठीक है, मैं इस हिसाब से कोर्स प्रोवाइड करूँगा कि वो सबके लिए जेन्युइन रेट में अवेलेबल हो जाए। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है on Z plus.
ये है जेड प्लस, और आपको क्या दिया हुआ है, ए स्टार बी दिया है टू की पावर ए बी। कम्यूटेटिव चेक करोगे तो स्टूडेंट्स ये आ गया ए स्टार बी, इसका मतलब है टू की पावर ए बी, और पावर में ए बी की जगह आप बी ए कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, और इसको बोलते हैं बी स्टार ए। तो ये कम्यूटेटिव तो है। एसोसिएटिव चेक करोगे तो आ जाएगा A star B star C, B star C का मतलब है टू की पावर बी सी, टू की पावर बी सी, ठीक है। अब क्या करना है, अब आपके पास ये दो टर्म्स है, अब ध्यान से करना है, ये दो, दो टर्म्स। उसने बोला जब भी दो टर्म्स का स्टार हटाओ टू लगाना है, और जो दो टर्म्स है वो ऊपर मल्टीप्लाई करनी है, तो टू की पावर ए इंटू टू की पावर बी सी, ये ध्यान से देखना, ठीक है। और अगला है A star B star C. अब जब आप स्टार हटाओगे तो ये आ जाएगा टू की power A B star C. अब जब स्टार हटाओगे टू तो लगाना ही है, टू के ऊपर ये टर्म और ये टर्म का प्रोडक्ट लगाना है, टू की power A B into C. तो ये बिल्कुल सेम नहीं आ रहे, तो ये एसोसिएटिव नहीं है। जो ये binary operation है कम्यूटेटिव तो है, मगर ये binary operation एसोसिएटिव नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ए की पावर बी जेड प्लस पे, on Z plus A star B is equal to A की पावर बी। अगर आप ध्यान से देखो तो ए स्टार बी का मतलब क्या है, ए की पावर बी, और इस क्वेश्चन में बी स्टार ए का मतलब क्या है, बी की पावर ए, ठीक है। और आप क्लियरली देख सकते हो कि जो ए स्टार बी है और वो बी स्टार ए है वो सेम नहीं आ रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है, ये कम्यूटेटिव नहीं है, ये ऑपरेशन कम्यूटेटिव, ये binary operation कम्यूटेटिव नहीं था। अब हम एसोसिएटिव चेक करेंगे तो क्वेश्चन क्या बोलते हैं, जब स्टार हटाना है पहली टर्म के ऊपर दूसरी की पावर चढ़ा देनी है, तो पहली बी है उसके ऊपर चढ़ा दिया आपने सी, ठीक है। अब ये एक टर्म है और ये एक टर्म है, पहली टर्म कौन है ए, उसके ऊपर चढ़ा दिया बी की पावर सी, ठीक है। तो अब ये निकाल रहा हूँ A star B star C, इसमें ए को वैसे रखा उसके ऊपर चढ़ाया बी, अब पहली टर्म कौन है, ए की पावर बी, इस पूरे के ऊपर चढ़ाना है सी, तो फर्क है, इधर ए की पावर बी की पावर सी है, इधर ए की पावर बी की होल पावर सी है, तो इधर क्या हो जाएगा, ए की पावर बी सी मल्टीप्लाई हो जाएगा, मगर इधर मल्टीप्लाई नहीं होगा क्योंकि बी की पावर सी अलग है और ए अलग है। इधर ए की पावर बी ए की टर्म है और सी अलग है, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये दोनों आपस में सेम नहीं आ रहे। तो जब ये दोनों आपस में सेम नहीं आ रहे हैं तो ये जो ऑपरेशन है ना ही ये कम्यूटेटिव था ना ही ये एसोसिएटिव था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आर माइनस माइनस वन पे A star B is equal to A upon B plus one. अब माइनस वन क्यों किया, अगर बी माइनस वन हो जाएगा तो ये इन्फिनिटी बन जाएगा, इसलिए जो सेट है उसके अंदर माइनस वन नहीं है। अब कम्यूटेटिव चेक करना है तो कम्यूटेटिव कैसे चेक करेंगे हम, पहले ए स्टार बी निकालेंगे और वो है A upon B plus one, फिर हम बी स्टार ए निकालेंगे वो है B upon A plus one, और दोनों आपस में सेम नहीं है। ए स्टार बी और बी स्टार ए आपस में सेम नहीं है, हम बोलेंगे कम्यूटेटिव नहीं है। एसोसिएटिव के लिए A star B star C, B star C का मतलब है B upon C plus one. अब मुझे कैसे पता चला, देखो इसने बोला है जब स्टार हटाओगे तो पहली टर्म न्यूमिनेटर में और दूसरी नीचे और वन ऐड कर देना है। तो पहली टर्म न्यूमिनेटर बी मैंने न्यूमिनेटर में रखी, सी नीचे और वन ऐड कर दिया। अब ये पहली टर्म है और ये दूसरी टर्म है, तो पहली टर्म न्यूमिनेटर में, दूसरी टर्म नीचे, दूसरी टर्म थी B upon C plus one और वन ऐड कर दिया, ठीक है। अब जब आप दूसरा निकालोगे A star B star C, तो पहली टर्म ऊपर, नीचे टर्म, नीचे वाली टर्म में वन ऐड स्टार सी। अब पहली टर्म है ये और दूसरी टर्म है ये, तो पहली टर्म रखनी है ऊपर A upon B plus one और नीचे सी प्लस वन ऐड कर देना। तो इस टर्म को जब आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा A upon B plus one और ये नीचे आ जाएगा सी प्लस वन, मगर इस टर्म में कुछ और है, एलसीएम लेना पड़ेगा, तो ये आपस में सेम नहीं आ रहे हैं। तो मैं बोलूँगा कि जो इस क्वेश्चन में भी जो स्टार है वो एसोसिएटिव नहीं है, ना ही वो कम्यूटेटिव है। तो ऐसे चेक करते हैं कि कोई बाइनरी ऑपरेशन एसोसिएटिव और कम्यूटेटिव है या नहीं है। <coughs> सॉरी, तो आई होप आपको इतना समझ आ गया होगा। अब जो हमारा इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर है उसमें हम करेंगे आइडेंटिटी एलिमेंट और इनवर्स एलिमेंट निकालना, ठीक है। और फिर हमारा ये जो बाइनरी ऑपरेशन है ये टॉपिक ख़त्म हो जाएगा और फिर हम नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे ग्रुप्स। आई होप आप लेक्चर को अच्छे से समझ रहे होंगे। तो इस लेक्चर में।